इस वक्त की बड़ी खबर यही है कि ईडी की टीम ranchi में जिस prem prakash के घर पर दोपहर के बाद से लगातार छापेमारी कर रही थी, उस prem prakash को भी खोज कर निकाल लिया है। और अब से कुछ देर पहले ranchi के इसी हरमू स्थित आवास पर prem prakash को पकड़कर ईडी की टीम लाई है। prem prakash जब इस आवास के अंदर गाड़ी में बैठकर जा रहे थे तब वह रुमाल से अपना चेहरा ढक रहे थे। वो नहीं चाहते थे कि कैमरे में उनकी तस्वीर कैद हो। आपको बता दें कि राजधानी ranchi में prem prakash के कई ठिकानों पर ईडी छापेमारी कर रही है। जो जानकारी है उसके अनुसार हरमू स्थित जो एक आवास है उनका जल बोर्ड ऑफिस के ठीक बगल में, जहां पर वो किराए में रहते हैं, वहां पर छापेमारी कर रही है। इसके साथ साथ वसुंधरा इनक्लेव के 802 नंबर फ्लैट जिसमें ताला लगा हुआ है, उसमें भी ईडी जो है छापेमारी करने पहुंची थी। अब आगे क्या हुआ ये जानकारी नहीं है, सभी जानकारी लेंगे अपने सहयोगी संजय से। संजय, सबसे पहले तो ये बताइए कि prem prakash को कहाँ से खोज कर ईडी की टीम निकाली?
देखिए सनी, दिन भर से जिस तरीके से हम लोग लगातार यह खबर दिखा रहे हैं और prem prakash के ठिकानों पे जब ईडी की टीम जो है छापेमारी कर रही थी तो prem prakash मौजूद नहीं थे अपने जहाँ पे किराए के घर में जहाँ पे रहते थे। लेकिन कई सारी ऐसी खबरें निकल करके आ रही थी। कभी ये निकल करके आ रहा था कि वो नेपाल चले गए हैं, कभी ये खबर निकल करके आई कि वो जमशेदपुर में हैं। तो फिलहाल जो अभी की जो खबरें हैं, अब जबकि ईडी की टीम ने prem prakash को अपने साथ लेकर के जो है उन्हीं के फ्लैट पर पहुंची है, जहां पे अब फ़िलहाल जो है उनसे पूछताछ की जा रही है। तो ये अब स्पष्ट हो गया है कि ईडी जो है prem prakash को अपने साथ ले आई है। अब हिरासत में है कि उसको उनको गिरफ्तार किया जाएगा, ये, ये बाद में तय होगा जब हम लोगों के पास पुख्ती पुख्ता खबर जो है जब निकल करके आएगी सामने। लेकिन फ़िलहाल खबर यही है कि prem prakash जिसको लेकर के पूरी ईडी की टीम आज दिन भर परेशान रही कि prem prakash है कहाँ, चूँकि prem prakash ये वही शख्स है जो कि सत्ता के गलियारों में एक बहुत बड़े लाइजनर के तौर पे देखा जाता है। हम लोग लगातार यह बता रहे हैं और जिस तरीके से पिछले 20 दिनों से ईडी की टीम लगातार मनरेगा स्कैम से शुरू हुआ जो घोटाला है वो अब मनी लॉन्ड्रिंग तक जाकर के पहुंचा है। और इन्हीं क्रमों में जो है विशाल चौधरी, निशित केसरी और prem prakash जैसे लोगों का जो है नाम सामने आया। और ईडी की टीम लगातार इन सब लोगों से पूछताछ कर रही है, इन लोगों के ठिकानों पर छापेमारी कर रही है। और जो आज का जो दिन भर जो कार्रवाई हुई ईडी के द्वारा और prem prakash के अलग-अलग ठिकानों पर जो छापेमारी हुई है, जिसमें एक बनारस में बताया जा रहा है, पटना में छापेमारी हुई, ranchi के 2-3 जगहों पे छापेमारी हुई, वहाँ से भी ईडी को कई महत्वपूर्ण दस्तावेज मिले हैं। हालांकि एक खबर ये भी मिल रही है सनी कि जिस तरीके से prem prakash के ऊपर दबिश आज बनाई गई है, ये खबर पहले से ही prem prakash को मिल गया था, क्योंकि उनको पता है कि उनके आसपास के लॉबी के जो लोग हैं उन पर ईडी की शिकंजा जो है लगातार कसा जा रहा था। ऐसे में आज जमशेदपुर के एक बड़े नेता, जो कि राज्य भर में जो बड़े नेता के तौर पे देखे जाते हैं, पहचाने जाते हैं, उनके पास भी prem प्रकाश आज पहुंचे थे और यह फरियाद लगा रहे थे, कर रहे थे कि देखिए ऐसी सूचना है।
ऐसी सूचना है।
तो वहाँ से उनको बाकायदा डांट करके भगाया भी गया। चूँकि अभी कोई भी नेता और अधिकारी या फिर लाइजनर जो संबंध थे, अभी हर कोई बचना चाह रहा है, हर कोई बच रहा है, कोई एक दूसरे से न व्हाट्सएप पे बात कर रहा है, न कोई फ़ोन कॉल्स पे बात कर रहा है। तो ये जो ईडी का डर है, वही डर जो है प्रेम प्रकाश को आज दिन भर जो है ईडी से भगाता रहा। लेकिन शाम शाम तक देखिए कि ईडी ने जिस तरीके से मेहनत की और ईडी के जो पदाधिकारी हैं वो जिस तरीके से प्रेम प्रकाश का पीछा कर रहे थे, वो आखिरकार प्रेम प्रकाश को अपने गिरफ्त में ले लिए हैं। और
अच्छा, प्रेम प्रकाश को जो पकड़कर ईडी की टीम लाई है और वो हरमू के आवास में ही सीधे लेकर गई, और इस प्रेम प्रकाश के पहुंचने से पहले ही वहां पर छापेमारी जारी थी, बताया गया कि कई कागजात वहां पर मिले हैं। तो क्या लग रहा है कि सचमुच में वहां पर कुछ मिला है ईडी की टीम को, कुछ कैश मिला या फिर कुछ कागजात वैसे मिले जो ठोस सबूत के तौर पे ईडी आगे कहीं पेश कर सकती?
देखिए, सबसे पहले तो ये समझना होगा कि जब ईडी की टीम किसी के यहाँ छापेमारी कर रही है तो पहले ही ईडी को बहुत सारे पर्याप्त सबूत जरूर मिल गए होंगे, तभी उसके बाद जाकर के ईडी कार्रवाई कर रही है अपने हिसाब से। लेकिन फिलहाल चूंकि आप आपने पिछला जो हम लोगों का वीडियो था उसमें आपने भी कहा, और ये सच्चाई है कि ईडी पिछले 20 दिनों से जो कार्रवाई कर रही है, अब तक एक भी आधिकारिक बयान नहीं है। अगर कोर्ट में जो ईडी का जो जो बयान है उसके अलावे अगर हम लोग बातचीत करें तो कोई मतलब आधिकारिक सोर्सेज से कुछ खबरें निकल करके नहीं आ रही है। लेकिन जो जो अनऑफिशियल जो सोर्सेस हैं ईडी के, उनके द्वारा अगर बातचीत करें तो वहाँ पे कई ऐसे कागजात मिले हैं जो यह पर्याप्त हैं, जिससे स्पष्ट हो सके कि मनी लॉन्ड्रिंग में बहुत बड़े लोगों के साथ साथ जो है प्रेम प्रकाश का नाम भी जो है सामने आएगा और प्रेम प्रकाश इसमें शामिल रहे। और ये कोई छुपी छुपाई हुई बात नहीं है।
नहीं, नहीं, ये तो शुरू से देखा जा रहा है, 6 मई से ही जिस किसी के घर भी ईडी की टीम पहुंच रही है और उसके बाद में मीडिया में कहानियां कहनी शुरू हो जा रही है। जैसे विशाल चौधरी के घर कल गई ईडी की टीम, दिन भर उनसे पूछताछ की, बताया गया कि कई कागजात मिले, फ़ोन कचड़ा में फेंक दिया गया, लेकिन अंततः तो यही हुआ कि ईडी की टीम पूछताछ करने के बाद उन्हें छोड़ दी। अगर कुछ मिलता तो उन्हें हिरासत में ले सकती थी।
नहीं, देखिए, इस बात को मैं ऐसे खारिज कर रहा हूँ, आप जैसे आपके सवाल से लग रहा है कि कुछ नहीं मिला ईडी को, आप तो इसको फिर आप ऐसे समझिए कि ias pooja singhal को जो है जब ईडी की टीम ias pooja singhal के घरों और उनके अलग-अलग ठिकानों पे जब छापेमारी की तो उसके पाँच दिन के बाद गिरफ्तारी किया गया है। ईडी ने समन करके लगातार पाँच दिन पहले बुलाया। विशाल चौधरी को भी जो है अगले कई दिनों तक ईडी बुला करके पूछताछ करेगी अपने कार्यालय में, और बिल्कुल करे, करेगी भी। और कर और आज देखिए कि प्रेम प्रकाश जो है उसी सिलसिले में जो है लगातार जो मनी लॉन्ड्रिंग से जुड़ा हुआ जो नाम आ रहा है सामने, प्रेम प्रकाश का भी उसी में नाम आया है। और ख़ास करके प्रेम प्रकाश जैसे जो लोग हैं वो कोई छुपाए हुए लोग नहीं हैं। आपको जैसा कि मैंने पिछले बार भी कहा कि ये हर सरकार में ऐसा नहीं है कि सिर्फ hemant soren की सरकार में जो है कोई अचानक से लाइजनर बन गए।
इसके पहले भी जो पिछली सरकार थी, रघुवर दास की सरकार, उसमें भी ये बहुत बड़े लाइजनर के तौर पे काम करते थे। बड़े-बड़े ias अधिकारियों का जो पैसा है वो इन्वेस्टमेंट करते थे बनारस में बहुत सारा। उसमें हम लोग पहले बातचीत भी कर चुके हैं। जो दर्शक देख रहे हैं लगातार वो The Followup पे वीडियो देख सकते हैं कि prem prakash कैसे जो है एक साधारण पत्रकार से जो है एक बहुत बड़े लाइजनर के रूप में jharkhand में खुद को स्थापित किया। और आज आप देखिए सामने की ईडी जो है उनके कई ठिकानों पर छापेमारी कर रही है और दिन भर लग गया ईडी को यह खोजने में कि prem prakash है कहाँ। लगातार दिग्भ्रमित करने की कोशिश की गई prem prakash के लोगों के द्वारा, prem prakash के जो नज़दीकी हैं उनके द्वारा कि वो नेपाल भाग गए हैं, कभी ये हो रहा था कि जमशेदपुर चले गए हैं, कभी पटना में हैं, तो कभी कुछ बताया जा रहा था। लेकिन फ़िलहाल जो अभी खबर आ रही है, हम लोग ये तो दावा नहीं कर सकते हैं कि कहाँ से ईडी की टीम इनको गिरफ्तार करके अपने साथ लेकर के आई है, लेकिन सच्चाई यही है कि फ़िलहाल ईडी के गिरफ्त में prem prakash हैं और आने वाले समय में जो है ईडी जिस तरीके से लगातार पूछताछ prem prakash के घर में ही अब कर रही है, हो सकता है कि और भी कई बड़े नाम जिस तरीके से एक एक करके सामने आ रहे हैं और भी आएंगे।
तो बिल्कुल फिलहाल prem prakash ED के गिरफ्त में है और prem prakash के ही घर पर ईडी उनसे पूछताछ कर रही है, कागजात को खंगाला जा रहा है। अब देखना दिलचस्प होगा कि prem prakash आखिर किसका किसका नाम लेते हैं, prem prakash के पास क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स मिलते हैं, क्योंकि यही prem prakash है जिसे prem भैया कहकर पिछले 20 दिनों से निशिकांत दुबे ट्वीट के जरिए सरकार पर निशाना साधते रहे और सरकार के सबसे नज़दीकी बताते रहे हैं। अब देखना होगा कि आखिर prem prakash यानी prem भैया क्या-क्या राज उगलते हैं। शुक्रिया।
The Followup.in. Like, share, and subscribe. www.thefollowup.in.